Hello बच्चों, today we are going to start chapter water. ये आपका CLASS 3 का साइंस का चैप्टर है, इसके QUESTION ANSWER हम करने जा रहे हैं। तो ये पार्ट डी है, तो शुरू करते हैं इसके क्वेश्चंस। क्वेश्चन 1 क्या कह रहा है, name any two main natural sources of water. तो आपको दो मेन नेचुरल सोर्स बताने हैं वाटर के, तो कौन-कौन से हैं आपके, रेन एंड स्नो। ठीक है, ये आपके नेचुरल सोर्सेज हैं। ठीक है, इसके बाद में क्वेश्चन 2 है, name any 3 inland water bodies. Inland water bodies कौन सी आपकी, पॉन्ड, रिवर और लेक। ठीक है, ये आपकी क्या है, इनलैंड वाटर बॉडीज। इसके बाद क्वेश्चन 3 है, write one use of water in the canals. ठीक है, जो नहर होती हैं, कैनल मीन्स क्या होता है, नहर। ठीक है, तो राइट वन यूज़, हमें एक यूज़ बताना है, उपयोग बताना है वाटर का इन कैनल्स। तो क्या है, the canals, canal water is used for irrigating the field. Irrigate मतलब सिंचाई करना। जो फील्ड होते हैं, जो खेत होते हैं, उनकी क्या करते हैं, उनमें पानी देना, मतलब उनमें सिंचाई करना, उनको इरिगेट करना, irrigating the field. Clear. Next question fourth क्या है आपका, name two main rivers of north India. Means north means क्या होता है, उत्तर। नॉर्थ मीन्स क्या होता है, उत्तर। इंडिया मीन्स भारत। तो नॉर्थ, उत्तर भारत की दो मेन नदियों के नाम बताने हैं, कौन सी है, गंगा एंड यमुना। ठीक है, क्वेश्चन 5, क्वेश्चन 5 क्या कह रहा है, state two method of drawing ground water. Means हमें दो मेथड बताने हैं जो ग्राउंड वाटर को निकालने के। तो कौन कौन से हैं आपके, हैंड पंप, वेल्स और ट्यूबवेल। ठीक है, हैंड पंप, हम हैंड पंप से क्या करते हैं, पानी को आ, आ, उससे, आ, नीचे से मतलब, आ, ग्राउंड से बाहर निकालते हैं। ठीक है, ज़मीन से बाहर निकालते हैं हैंड पंप के थ्रू। और दूसरा वेल और ट्यूबवेल। ट्यूबवेल आपने देखा होगा, शायद आपने नहीं भी देखा होगा, अ, इसमें ये जो खेत होते हैं उनमें ट्यूबवेल लगी होती हैं। ठीक है, काफ़ी बड़ी बड़ी ट्यूबवेल होती हैं खेतों में सिंचाई करने के लिए। तो ट्यूबवेल ये क्या करती हैं, जो ज़मीन में जो अंदर जो पानी होता है उसको बाहर निकालती हैं। ठीक है, तो आपका ये पार्ट डी कंप्लीट हो गया है। अगर आपको ये समझ में आया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.
ये है आपका man made source of water. इसमें इसमें मैन मेड ये जो मेंस के दो, जो हमारे द्वारा बनाया जाता है वो है ये, ठीक है। उसके बाद में दे रखा है a natural source of water. तो नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर क्या आपका लेक, ये जो आपको झील दिखाई दे रही है लेक, ये क्या है आपका नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर, ठीक है। तो आपका ये कंप्लीट हो गया है ये चैप्टर। ओके, पार्ट ई हम बाद में करेंगे। Thank you.